नमस्कार मैं हूँ ममता तिवारी और मॉर्निंग प्राइम टाइम के सबसे पसंदीदा शो स्पेशल रेपोर्ट में आपका स्वागत है आज आपको बताएंगे इरान और इसराइल यूद से जुड़ी हर अपडेट के बारे में तो एरान ने इसराइल पर ताबर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असलिए युद अभी बागी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमानू युद तो इसराइल और इरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है इरान ने 5 गंटे तक इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये है इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद अभी बाकी है और इस बीच कुछ रेपोर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर एरान पर इसराइल और अमेरका मिलकर हमला करते हैं तो ऐसी सिथी में रूस एरान के साथ युद में कूद पड़ेगा देखिए ये रेपोर्ट इसराइल से युद इरान के साथ रूस अगर इसराइल, अमेरिका, बित्राइल और पश्चम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 घंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फेहमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रपति पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ बेने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, ब्रिटर और इस्रेल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइले, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पढ़ेंगे राश्रपती पोतिन ने एरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पोचा दिया है बश्य मीडिया के जानकारों के मताबिक इस्रेल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रैल और नाटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारू है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है जरा देखिए क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस योकरेन जंग में इरान जम कर रूस का साथ दे रहा है इसलिए अब रूस इरान का जंग में साथ देने के लिए तयार हो चुका है इरान योकरेन युद में रूस को हजारों आपन घाती ढों शाहिद 136 मुहासर 10 जैसे ढों दे रहा है जिसके जरिये रूस योकरेन को जंग में रौंद चुका है यहां तक की खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को योकरेन जंग में अपनी घातक में साहिए तीन लाग तोप के गोले 10 करोड गोलियां तक दी है और उसके बाद भी हजारों रौकेट जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट का दावा है कि पोतिन इरान के एसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफ़दारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इस्रेल पर घातक हमले किये हैं और दीन साथ पीस मिसाइल और गूम से हमला किया है बरादरान व दूस्तान मान दर मनतगे के एलात मुदादी अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदें के हदफ मा दर दिफाए मश्रू सिर्फन थन्बीह रजीम इस्राईल है इरान के साथ मुस्लिम वर्ड इस्रेल के साथ नेटो इस्रेल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटें, फ्रांक्स समेथ तमाम पश्रिमी और नेटो देश इस्रेल के साथ खड़े हैं अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वर्ड के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गददारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इस्रेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस स्वक्त अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इस्रेल ने इस्रेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्ध जॉर्डन से होकर इस्रेल की ओर जाने वाले दरजनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की आई आर जीसी ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदिविद्यों की सावधानी पूर्वक नेगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक्षेप करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा इस्राइल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्राइल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले दबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब 5 घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दौरान अमेरिकी सेना ने 70 से जादा ढून और कम से कम 3 बैलेस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है इस्रेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99 फीस्दी ढून और मिसाइल को मार गिराया है दावे की मताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इस्रेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई एरान की 120 बलेस्टिक मिसाइले दागी गई जेने तबाग करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बलेस्टिक मिसाइलों ने इस्राइल के 99 एर बेस में गिर गई थी इस्राइली सेना ने माना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है लोरोत पिकुद आओरेफ वे ले अरेख लेकुल तर्खीश यखद इम जे अट गल हमश्माओती बियोतर हारीशन बलामनो वासीनो इज़े बाचला गडोला एरान ने दिखाया ट्रेलर इशुद तो अभी बाकी है पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्शिम एशिया में जंग से बने हैं उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका बिटन जंग में सीधे तोर पर पूट पड़े हैं इस्रेल भी इरान पर जवावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्रेल के पीम बेन्यमिन नेतनियाहू फाइटर जेट एफ 15 बेस का दोरा कर चुके हैं नेतनियाहू भले ही इरान को तबाही की धम्तियां दें लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इस्रेल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमीटर दूर इस्रेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़दरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेच ये मिसाइल 17500 क्रती घंटे की तेजी से 2500 क्लोमीटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं खीबर मिसाइल की मारफ्षम ताक 2000 क्लोमीटर है इसके साथ ही हज कासेम की अटैकिंग रेंज 1400 क्लोमीटर है इरान के पास ग्रूज मिसाइल भी है जो न्यूखलियर पावर से लेस है इसके रेंज तीन हाजार किलो मीटर है इरान ने अपने डोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडलिस्ट कशे तकिबाद कीजाए तो ऐरान अधगाती ग्रॉन का सबसे बड़ा नर्माता है ऐरान के पास मोहाज़त 10 नाम का धातक ग्रॉन भी है जिसकी रेन, 2,000 किलोमीटर है तो वही मोहाज़त 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का बस्पूर्टक भी लेजा सकता है अमश एरान पत्का बमतकफा नגद इसराईल वशिगरा योतर म-300 इयומים मसुगीं शोनीं अईयום ऐरानी पगश एता अलियनות अवीरित वाटिक्नोलोगीट शल बशिलोव कोवालिट्सिया लोगमत खजका शियाखद इर्टो एत रुबाम हमकरिया शल ऐयूमीम अईसे हालात मेदर ऐरान रूस के साथ सीधे जंग में पूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिलकर भी इसरेल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इसरेल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चट्टान बन कर खड़ा हो गया है पुरा तो अभी इरान के हमले के कुछी गंटे गुजरे हैं और उधर इसराइल ने इंतकाम लेना शुरू कर दिया है IDF यानी इसराइल डिफेंस फोर्स ने लेबनान में इसबल्ला के अतियार डीपो को बारूदी दमाके से नेस्ता नाबूत कर दिया है इसराइल ने पूरी फोर्स के साथ इरान और उसका साथ दिले दुश्मनों को सबक सिखाने का एलान भी किया है और इसराइल के रक्षा मंत्री ने अपने बहुत बड़े बयान में कहा है कि मामला अभी खतम नहीं हुआ है देखे रेपोर्ट 48 गंटे यही डेड्लाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसराइल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 गंटे बाद इसराइल ने ओपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है क्योंकि रेडी हो गई मिसाइल 48 गंटे में बदला लेगा इसराइल तेहरान में जेरिकों का धमाका इरान का बचना ना मुमकिन मोसाद का ओपरेशन घर में गुस कर बदला 48 गंटे बाद खाड़ी में एच्मी यलकार इरान ने बारूदी ट्रेलर दिखाया है इसराइल इंतकाम की पूरी पिक्चर के लिए तैयार है इरान ने ड्रोन और मिसाइल की पावर दिखाई है इसराइल एर पावर का मोस्ट शौकिंग शो दिखाएगा इरान ने इसराइल पर हमले की हिमाकत दिखाई है इस्रेल इंतकाम का इतिहास दोराएगा ये युद्ध अब किसी के रोके नहीं रोक सकता ये बारूदी विद्भन्स अब किसी के टाले नहीं टल सकता क्योंकि ये युद्ध इस्रेल के वजूद का है क्योंकि ये युद्ध एक ऐसे मुल्क के खिलाफ है जिसे इसरेल का इस दुनिया में होना ही बरदाश्ट नहीं सही समझ रहे हैं इरान को इस धर्ती पर इसरेल की मौझूद की खटकती है इसलिए ये जंग आर पार के मोर तक जाए की इसरेल इसके लिए तयार बैठा था मौका इरान ने दे दिया है तीन सो विस फोटक हथियारों से हमला कर इरान ने इसरेल को युद्ध के मैदान में बुलाया है दुनिया जानती है कि जब भी इसरेल जंग शुरू करता है तो खत्म अपनी शर्तों पर करता है इसरेल क्या क्या करने जा रहा है तेरान में टेरर क्यों है इरान इस्रेल तकराओ की लास्ट स्टेज क्या होगे इसकी अटकलों ने दुनिया भर को थर्रा दिया है इस्रेल के हथियारों की काट किसी के पास नहीं है इस्रेल जैसे सोलजर बहुत कम सेनाओं के पास है इसरेल के सबसे खोखार और शातिर खोफिया कमांडो मुसाद भी जंग के लिए तयार है इसरेल फुल फोर्स में अटैक मोड में आने वाला है इरान के पास डेडलाइन भी महज 48 घंटे की है इस टाइमलाइन के बाद क्या हो सकता है इसे समझना है तो पहले ये जानिये कि इसरेल के लिए इरान को निशाना बनाना कोई आसान काम नहीं ऐसे हालात में इसरेल इरान को सबक कैसे सिखाएगा ये युद्ध हुआ तो लड़ा कैसे जाएगा जबाब सीधा है युद्ध तक नीक का होगा लंबी दूरी तक मार करने वाले हथियारों की तक्कर होगी युद्ध के नतीजे आस्मानी लड़ा के ही तै करेंगे दुनिया का सबसे घादक जंगी जट माना जाने वाला ये मेड इन अमेरिका F-35 इसरेल के पास है F-35 स्टेल्थ फाइजर के खास्यतें देखिए F-35 2000 किलोमेटर प्रति घंटी के रफ़तार के साथ उड़ान भर सकता है F-35 वार्टिकल टेक ओफ लैंडिंग में सक्षम F-35 कोई भी रेडार इसे नहीं पकड़ सकता F-35 किसी भी मौसम में उड़ान भर सकता है F-35 जमीन हवा में टार्गेट को नश्ट करने में सक्षम F-35 910 किलो के 6 बंब लेकर उड़ सकता है F-35 का बेडा इरानी तबाही का सबब बन सकता है वहीं इरान जिस मिसाइल पावर की धोस जमाता है उसके मामले में इस्रेल भारी पढ़ता है इस्रेल की एक मिसाइल ही इरान में खूनी को अराम मचा सकती है इस्रेल ने इस मिसाइल पर 1960 के दशक में काम शुरू कर दिया था मिसाइल का नाम वेस्ट बैंक में मौजूद बाइबिल शहर के नाम पर रखा गया था जैरिको बैलेस्टिक मिसाइल शुरू में फ्रांसीसी एरोस्पेस कम्पनी दसॉल्ट की सहयोग से बन रही थी बात में इसरेल ने इसे अपने दम पर तयार किया मौजूदा समय में जैरिको बैलेस्टिक मिसाइल के तीन सिस्टम इसरेल के पास है इसकी क्षम्दा अन्तालीस सो से बैंसट सो किलोमेटर तक है पूरा इरान इसरेल की एक मिसाइल की जद में है यानि ट्रिगर तेल अवीब में दबेगा और बारूदी जलजला इरान में उठेगा अपनी धर्ती से इरान को दहलाने तक ही इसरेल नहीं रुकेगा इरान में घुस कर भी इसरेल सेन ने ओपरीशन को अन्जाम देगा हला कि इसका स्टाइल अलग हो सकता है जैसे कि इसरेल ने ओपरीशन उपीरा चला कर इराक के परमाणू रियक्टर पर हवाई हमला कर उसे पूरी तरह से तबाह कर दिया था इराक के ओसी राक परमाणू रियक्टर खत्म करने के लिए इसरेल ने F-16 जेत उड़ाये थे ऐसी इसरेल के सबसे धातक लड़ाके हैं मुसाद एजेंट जिनका दुनिया भर में डंका बचता है मुसाद एजेंट्स ने ये ओपरेशन अन्जाम दिया था मुसाद एजेंट के ओपरेशन से इरान किस कदर खौफ खाता है इसकी एक मिसाल 2018 में भी देखी थी जब तेहरान में घुसकर मुसाद एजेंट ने 32 अलमारियों में छेपा कर रखे गए इरान के न्यूकलियर प्रोग्राम के डॉक्युमेंट हासिल कर लिये थे इरान के इतिहास में इसे अब तक का सबसे बड़ा जटका माना जाता है मुसाद एजेंट अपने दुश्मन के खात्मे तक उसका पीछा करते हैं दुश्मन को तब तक मारते हैं जब तक वो दम नहीं तोर देता वार फ्रेंट पर मुसाद एजेंट एरान के लिए सबसे बड़ी चुनोती बनने जा रहे हैं इसके साथ दूनों देशों में फुल फ्लेश्ट वार की नौबत आने पर कई और फर्क साथ जैसे एरान के पास भले ही पूरे मिडल इस्ट में सबसे बड़ी सेना है और एर बैटल के तमाम हथियार डेपलप कर लिए गए हैं लेकिन इस्रेल के मुकाबले उसके सेन एक ट्रेंड नहीं है इरानी सेना की जो सबसे बड़ी कमजूरी है वो उनकी एरफोर्स है इरान की एरफोर्स इस्रेल के मुकाबले कहीं नहीं ठहर दी इरान की ज्यादत तर एरक्राफ्ट 1941 से 1989 के बीच के हैं कई विमान तो अब ढंक से चलते भी नहीं क्योंकि उनके स्पेर पार्ट्स ही नहीं मिलते इरान ने आखरी बार 1990 के दशक में रूस से कुछ एरक्राफ्ट खरीदे थे लेकिन वो भी पूरी तरह operational नहीं है इसी तरह इरान के ट्रैंक से लेकर बक्तरबंद गाड़ियां भी बहुत पुरानी हो चुकी है Modern Warfare में टेक्नलोजी का सबसे बड़ा रोल है इसरेल इस मामले में इरान से कोसों आगे है इरान के पास भले ही नंबर हो लेकिन टेक्नलोजी और इंटेलिजन्स के फ्रंट पर इसरेल दुनिया में सबसे आगे है लेकिन इरान को बेहद कमजूर समझना भी इसरेल की बड़ी भूल साबित हो सकती है इसलिए पश्यमी देश खास कर अमेरिका और इसरेल इन्हें कभी खत्म नहीं कर पाए हाना कि पश्यमी देशों ने इरान पर बहुत कड़े प्रतिबंध लगा रखे है इसी वज़े से इरान टैंक और फाइटर जेट को डेवलप करने में खास सफल नहीं हो पाया लेकिन इरान की मेसाइल पावर बेजोड है लेकिन इसरेल जब किसी दुश्मन पर अटैक करता है तो हर हथियार का इस्तिमाल करता है हर हथियार मतलब हर हथियार मुम्किन है कि एरान से आर पार की नौबत आये तो इसरेल एटमी हथियारों के धमाके भी शुरू कर दे क्योंकि एरान से युद में जीत पारंपरिक हथियारों के दम से हासिल होती नहीं दिख रही कटर दुश्मन दोनों मुलक आखरी सांस तक जंग जीतने की कोशिच करेंगे ऐसे में किसी भी वक्त परमारू हथियारों के बटन दब सकते हैं अगर ऐसा हुआ तो ये विश्व युद का आगाज होगा क्योंकि एक तरफ मुस्लिम वॉल्ड की ताकत है तो दूसरी तरफ नेटो जैसे संगठन का पावर है जाहिर है नियोकलियर युद के खत्रे को अब टाला नहीं जा सकता क्योंकि इस्रैल इंतकाम लेने के लिए कोख्यात है इस्रैल जब भी बदला लेता है तो एक नया इतिहास रचता है चोड़ ये वक्त एक छोड़े सब्रेका है फोरान हाजर होते है इस वक्त इस्रैल ने एरान के हर बड़े मिलिटरी वेस को अपने टार्गेट पर लखा हुआ है और उसने अटाक के लिए अपनी टाइगर फोर्स भी तैनात कर दी और तैयार करती है अब फैसला है नितने अनाहू को देना है और इस्रैल को अपने किस हत्यार पर सबसे ज़्यादा भरुसा है ये जानकर एरान भी हैरान है देखे रपो पश्यमेश्या के आसपास समंदर इस वक्त उबल रहा है इस्रैल जवाब देगा इसका सब को यकीन है फारस के खाड़ी में कुछ बहुत बुरा होने वाला है उबलते समंदर में डाले गए युद्ध वाले तेजाब का असर दिखने लगा है चार देशों के नाम लिये जा रहे हैं ये है इरान, इस्रैल, अमेरिका और रूस इरान के समंदर में बहुत बड़ी साज़श अपरेल के महीने में ही एक बड़ा युद्ध करवा सकती है क्या अपरेल के महीने में इरान और इस्रैल के बीच बड़ा युद्ध होने वाला है और इसमें अमेरिका भी शामिल होने जा रहा है ये है इस्रेल का F-35 फाइटर चेट युद्ध के लिए बेचान बैठा यही है असली दिमा जिसे इस्रेल ने बड़े मिशन के लिए रेडी कर दिया है ये दुनिया का सबसे सीक्रेट और सबसे घादर फाइटर है जिसका मुकाबला शायद ही दुनिया का कोई और फाइटर आज की तारीख में कर पाएगा इस्रेल ने अपनी F-35 स्टेल्थ जेट वाली फोर्स को इरान पर हमले के लिए पूरी तरह तयार किया हुआ है F-35 अमेरिका का स्टेल्थ फाइटर जेट है जो रेडार की पकड़ में नहीं आथा यही इसकी सबसे वड़े खासियत है F-35 के अधित्त प्रफ्तार करीब 2000 किलोमेटर प्रति घंटे है न दुश्मन का विमान इसे देख पाता है ना ही उसके रेडार इसे ट्रैक कर पाते हैं यही वज़य है कि F-35 इरान पर अगर हमला करता है तो इरान के लिए इसे ट्रैक करना हम मुश्किल हो जाएगा दुश्मन के ठिकानों के करीब पहुँच कर यह बिना ट्रैक हुए हमला कर सकता है इसरेल के पास 49 F-35 फाइटर जेट है अमेरिका के पास भी ऐसे करीब 500 विमान है अमेरिका अपने बहुत से F-35 विमानों को खाड़ी के इलाके में भी तैनात रखता है इस विमान को रोप अपने की ताकत इरान के पास नहीं है लेकिन इरान की छोटी लेकिन और चलिए इस बुलिटर में फराल के लिए बस इतना ही बाके ने खबरों के लिए बने रही है हमारे साथ नमस्कार